हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका फिर से हमारे चैनल पे। मैं हूँ Nidhi Pareek, व्याख्याता चित्रकला की गवर्नमेंट कॉलेज खैरवाड़ा से। विद्यार्थियों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है how to learn a basic shape and lines, कि किस तरह से हम जो ये बेसिक फॉर्म्स होते हैं, हमारे बेसिक आकार होते हैं, उसको हम सीख सकते हैं और किस तरह की lines होती है जो हमारे आ, कला में काफ़ी उपयोगी होती है और उसके द्वारा हम कला को नए आयाम दे सकते हैं उसके अभ्यास के द्वारा। तो उसके कुछ नियम हैं जो हमें फॉलो करने होते हैं। तो इसी के साथ ये देखिए आप कि जो फर्स्ट पॉइंट है हमारा वो है circle, rectangle, square, triangle, star, oval, pentagon और इसी के साथ मैंने कुछ और भी shapes लिखे हैं। तो ये जो कुछ बेसिक shapes हैं ये हमारे प्रैक्टिकल पार्ट में काफ़ी इम्पोर्टेंस ही रखते हैं। जिस तरह से आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि ये मैंने एक सर्कल ड्रॉ किया है, तो सर्कल में आपको इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना है कि बिना किसी की सहायता से आपको ये इस तरह से पेंसिल को घुमाते हुए ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर आपको सर्कल ड्रॉ करने का अभ्यास करना है निरंतर। ये कुछ फॉर्म्स हैं जिसके द्वारा आप कुछ काफ़ी कुछ बेसिक चीज़ें आप क्लियर कर पाएंगे। इसी के साथ आप ये देखिए कि ये आपको ट्रायंगल नज़र आ रहा है, जैसा कि मैंने इसमें बताया था आपको lines. इसमें देखिए आप ये lines ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर की तरफ जा रही है, तो आपको भी इसी तरह का अभ्यास करना है। आपको कंटिन्यू ये अभ्यास के द्वारा ही संभव है कि ये इसके द्वारा आपकी lines में काफ़ी कुछ सुधार आता है, आपकी फ्री हैंड काम करने का आपको कॉन्फिडेंस आता है। इसी के साथ आप ये देखिए जिस तरह से रेक्टेंगल आपको दिख रहा है, जैसे ये स्लैपिंग lines है, आपको राइट टू लेफ्ट और लेफ्ट टू राइट आपको ड्रॉ करना है, ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर। तो इस तरह के कुछ ये आकार हैं जो आपको बिना किसी यंत्र की सहायता से आपको फ्री हैंड काम करके सीखना है। ये ऑल शेप है। इसी के साथ ये देखिए अर्धचंद्राकार है। तो ये जो shapes जो मैं आपको सिखा रही हूँ, बता रही हूँ, ये आपके प्रैक्टिकल में बहुत ही उपयोगी रहेंगे, क्योंकि इनके द्वारा आप ये जो बेसिक shapes हैं इसी के आधार पर आप कोई भी आकृति, कोई भी कला का आप निर्माण कर पाएंगे, जैसे कि खासकर रेंडरिंग के अंदर द्विआयामी चित्रण में और स्टिल लाइफ में तो है ही है, इसके साथ द्विआयामी में आपके लिए बहुत ही उपयोगी होंगे ये सब आकार, जिसके द्वारा आप कोई भी पेंटिंग्स को बहुत ईजी वे में ड्रॉ कर पाएंगे।
तो आपको निरंतर ये जो भी शेप मैंने आज आपको बताए हैं, आपको इसका अभ्यास करना है और उसके बाद में नेक्स्ट टॉपिक में मैं आपको कुछ और जो हमारे प्रैक्टिकल से रिलेटेड बातें हैं, वो मैं आपको और ज़्यादा क्लियर कर दूँगी नेक्स्ट टॉपिक में। तो आप तब तक के लिए आप जो भी शेप मैंने आपको बताए हैं, आप उसका अभ्यास करें और इसके बाद मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you.